आज के समय में अगर फोन की बात करें तो फोन की यहां पर लाइन सी लगी पड़ी हुई है और काफी सारे लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज्ड है कि एग्जैक्टली कौन सा हमें फोन लेना चाहिए। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे रिसेंटली लॉन्च किया हुआ पोको का poco x3 Pro। जी हाँ, जैसा नाम वैसा काम, पता नहीं सही है या गलत, इसके लिए वीडियो को लास्ट तक देखना होगा आपको और आपको पूरी जानकारी मिल पाएगी कि poco x3 Pro आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। वीडियो लेट से आ रही है, सेल ऑलरेडी हो चुकी है, मुझे भी पता है, बट एग्जैक्टली यहां पर रीजन थे बहुत सारे, बिजली चली गई थी, इसी वजह से वीडियो लेट शूट कर रहा हूं। तो बात कर लेते हैं poco x3 Pro यहां पर मिलता क्या क्या है। प्राइसिंग की अगर हम बात करें तो one of the aggressive price रखा गया है बीस हजार के अंदर, उन्नीस हजार रुपए से स्टार्टिंग है। स्नैपड्रैगन 860 का चिपसेट आपको मिल जाता है, एड्रीनो 640 का यहाँ पे मिल जाएगा आपको, काफी अच्छा गेमिंग वगैरह मिलने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पर अगर कैमरा के बारे में बात करें तो कैमरा भी ठीक है, दो दो मेगापिक्सल वाला अगर साइड कर दीजिए कि उसका कोई काम ही नहीं है। यहाँ पे सोनी का I M X five eighty two sensor आपको मिल जाता है जो कि डिसेंट परफॉर्म करता है कैमरा के सेगमेंट में। बाकी 33 वॉट यहाँ पे आपको चार्जर मिल जाएगा, बैटरी 5000 प्लस है। सो ये सारी चीजों को अगर हम साइड कर दें, क्योंकि वक्त नहीं गंवाना है, सीधा पॉइंट और मुद्दे पर आना है। इसी प्राइस के अंदर में आपको अवेलेबल है यहाँ पे Redmi Note 10 Pro और 10 Pro Max। दोनों ही फोन बहुत ही कमाल के हैं। Note 10 Pro का ऑलरेडी मैंने यहाँ पर आपको रिव्यू दिया हुआ है, नहीं देखा है तो जाकर के चेकआउट कर लीजिए, क्योंकि वो फर्स्ट और इनिशियल इंप्रेशन है और काफी डिफरेंट कलर यहाँ पे अनबॉक्सिंग आपको मिलेगी। ग्लेशियर ब्लू कलर का हमने यहाँ पे अनबॉक्सिंग किया है। अब यहाँ पे Poco x3 Pro, पहली बात यहाँ पे क्या क्या आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहली चीज, अगर हम परफॉर्मेंस, सिर्फ और सिर्फ अगर परफॉर्मेंस चाहिए आपको और अगर गेमिंग से यहां पर आपको बहुत प्यार है तो ही इस फोन की तरफ हाथ बढ़ाइए, क्योंकि यहां पर आपको कैमरा अच्छे उतने नहीं मिलने वाले हैं, यहां पे बिल्ड और डिजाइन क्वालिटी आपको अच्छी नहीं मिलने वाली है। अगर बात कर लें तो ब्राइटनेस लेवल या फिर डिस्प्ले की बात करें तो ये अच्छी नहीं मिलने वाली है। तो मिलेगा क्या इसमें? स्टीरियो स्पीकर, एक पॉलीकार्बोनेट का बॉडी और साथ ही साथ यहां पे एक आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले जो कि सिर्फ और सिर्फ 450 निट्स पर यहां पर ब्राइटनेस लेवल है। अब उसके कंपैरेटिवली अगर Note 10 Pro या Note 10 Pro Max को अगर देखते हैं तो सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है, 1200 निट्स की आपको यहां पर ब्राइटनेस लेवल मिलती है जो कि सुपर्ब है, बहुत ही जबरदस्त है। धूप में जाइए, किसी भी लाइट कंडीशंस में आप जाइए तो वहां पर काम करता है। 360 डिग्री एम्बिएंट यहां पर आपको मिल जाता है सेंसर, तो जिसकी वजह से जो डिस्प्ले का जो ऑटो ब्राइटनेस है वो काफी अच्छी तरीके से काम करता है। Premium build and design quality मिलने वाला है Note 10 Pro और 10 Pro Max के अंदर। यहाँ पे ग्लास, फ्रॉस्टेड ग्लास आपको मिलता है, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन मिल जाता है, फास्ट चार्जर है, अच्छा कैमरा है जिसके अंदर सैमसंग का यहाँ पे एच एम टू सेंसर इस्तेमाल किया गया है और कैमरा भी बोलूंगा तो रियली नंबर्स के मामले में भी अपग्रेडेड है। जी हाँ, तो हर चीज हर मामले में अगर Note 10 Pro Max को या Note 10 Pro को अगर कंपेयर किया जाए Poco X3 के साथ, तो Poco X3 के सिर्फ स्नैपड्रैगन 860 को अगर हम साइड कर दे तो बाकी सारी चीजों में Redmi Note 10 Pro Max या Note 10 Pro far better निकल करके आता है। अब बात आती है कि बहुत लोग बोलेंगे कि भाई 860 दे रहा है तो क्यों ना लूं, लेकिन मेरा मानना है कि यहां पर कोई भी फोन सिर्फ और सिर्फ चिपसेट की बदौलत नहीं बनता है। यहाँ पे व्यूइंग एक्सपीरियंस, चाहे कैमरा, चाहे इन हैंड फील, हर चीज यहाँ पे सही मिलना चाहिए। अगर स्नैपड्रैगन 860 यहाँ पर है, थोड़े बहुत और प्राइसेस में चेंजेस होते, बिल्ड और डिजाइन क्वालिटी यहाँ पे थोड़ी प्रीमियम मिलती तो काफी बढ़िया लगता है। काफी बार ऐसा सोच करके ऐसा महसूस होता है कि यहाँ पे पोको को लगा कि भाई पोको F1 में ऑलरेडी हमने घाटा खा लिया है, अब यहाँ पे poco x3 Pro में घाटा नहीं खाना है, तो जिसकी वजह से यहाँ पे पुराने वाले ही डिजाइन को उठा करके यहाँ पे पुट ऑन किया गया है। कोई भी नया यहाँ पर आपको डिजाइन नहीं मिलता है। ब्राइटनेस लेवल या फिर डिस्प्ले की क्वालिटी कहे, हर चीज में कॉम्प्रोमाइज्ड है या फिर पुराने वाले ही पोको x3 के सारी चीजों को माल मसाला को उठा करके आगे किया गया है और सिर्फ और सिर्फ यहां पर आपको Qualcomm Snapdragon 860 chipset डाल दिया गया है, जो कि मेरे हिसाब से कंप्लीटली गलत है। अब स्नैपड्रैगन 860 की अगर हम बात करें तो नो डाउट 2.96 गीगाहर्ट्ज का यहां पर आपको परफॉर्मेंस, मतलब परफॉर्मेंस के मामले में कहीं पर भी कॉम्प्रोमाइज्ड नहीं है। अगर आप गेम भी खेलते हैं तो यहाँ पे हर लोग क्या चीजें देखते हैं कि डिस्प्ले की क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, व्यूइंग एक्सपीरियंस काफी बेहतर होना चाहिए, दिखने में यहाँ पे मजा आना चाहिए, गेम अगर खेल रहे हैं तो मजा आना चाहिए, अगर हम यहाँ पर आ, कोई मूवीज देख रहे हैं तो मजा आना चाहिए। हर चीज के हिसाब से यहाँ पर फोन को बनाया जाना चाहिए। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ प्रोसेसर के दम पे या फिर कैमरा के दम पे आप फोन को सेल नहीं कर सकते हैं। बाकी आपकी क्या राय है मुझे कमेंट करके इस वीडियो के नीचे जरूर बताइएगा। ओवरऑल Poco x3 Pro अगर आपको खरीदना है, यहां पर अगर बिल्ड, डिजाइन, डिस्प्ले आपको किसी भी चीजों से मतलब नहीं है तो मैं बोलूंगा कि Poco x3 Pro एक अच्छी चॉइस है। लेकिन अगर आपको एक कंप्लीट पैकेज चाहिए, एक कंप्लीट फोन चाहिए, स्नैपड्रैगन 732GB यहां पे काफी अच्छा परफॉर्म करता है। नो डाउट हम इसे कंपेयर नहीं कर सकते हैं स्नैपड्रैगन 860 के साथ, लेकिन यहां पर एक अच्छा डिस्प्ले, 1200 निट्स की ब्राइटनेस लेवल और स्नैपड्रैगन का 732G, 5000 प्लस mAh की यहां पर बैटरी, 33 वॉट का फास्ट चार्जर और सबसे अच्छी super AMOLED display, stereo speaker, ये सारी चीजें अगर चाहिए एक जबरदस्त लुक के साथ तो यहां पे Note 10 Pro और Note 10 Pro Max available है। बाकी आप किस चीज को यहां पर वैल्यूएशन देते हैं, परफॉर्मेंस प्लस एंटायर थिंग, जी हां, सारा माल मसाला विथ अफोर्डेबल प्राइस और सारी चीजें हमें यहां पर एक बजट सेंट्रिक मिलनी चाहिए, या फिर सिर्फ और सिर्फ परफॉर्मेंस, बाकी डिस्प्ले, डिजाइन, बिल्ड क्वालिटी आपको किसी से भी फर्क नहीं पड़ता है। मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। बाकी Poco x3 Pro मैं बोलूंगा कि अगर आपको परफॉर्मेंस से प्यार है तो ही उस हैंडसेट पे ध्यान डालिए या फिर हाथ डालिए। बाकी अगर आपको सारा कुछ अच्छा चाहिए, एक वेल मेंटेन्ड, एक लेवल्ड यहां पर आपको एक परफॉर्मेंस, सारी चीजों का यहां पे निचोड़ आपको प्रॉपरली चाहिए तो 20,000 के अंदर Note 10 Pro और Note 10 Pro Max से आज के समय में अभी कोई भी अच्छा हैंडसेट अवेलेबल नहीं है। बाकी जो भी आपकी राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल पे नए हैं तो बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही मजेदार वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। तो ऐसे प्यार देते रहिए और बोलते रहिए जय हिंद, वंदे मातरम।